हेलो दोस्तों my name is Tanu welcome back. आपका मैं अपने चैनल crack TET में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं थंबनेल में भी और मतलब ये जो कटिंग मैंने लगाया हुआ है, ये काफ़ी मतलब स्प्रेड हो रहा था कल और परसों से कि प्रवक्ताओं की भर्ती में, प्रवक्ता मतलब कि पीजीटी टीचर्स की भर्ती में अनिवार्य होगा B.Ed. क्या पीजीटी टीचर बनने के लिए B.Ed करना अनिवार्य होगा? तो हाँ, अब जो नियम बनाया जा रहा है, संशोधित करके नियम बनाए जा रहे हैं और उस नियम के अकॉर्डिंग मतलब संशोधन तो 2014 में ही हो चुके थे, जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में, मतलब कि इस कटिंग में कि एन सी टी ने 16 दिसंबर 2014 को जारी अधिसूचना में प्रवक्ता की भर्ती के लिए न्यूनतम 50 परसेंट अंकों के साथ B.Ed को अनिवार्य कर दिया था। लेकिन के वी एस में B.Ed अनिवार्य किया गया है, एन वी एस में अनिवार्य कर दिया गया था और दिल्ली के भी टीचिंग, पीजीटी टीचिंग में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे भी B.Ed अनिवार्य है। लेकिन उत्तर प्रदेश में पीजीटी टीचर बनने के लिए B.Ed को अनिवार्य नहीं किया गया था उस वक्त। लेकिन अब नियमावली में संशोधन किया जा रहा है, अब वही पीजीटी टीचर बन पाएगा जो कि B.Ed मतलब पीजी के साथ B.Ed भी किया हुआ है। तो पहले जो पिछले साल जो जीआईसी की वैकेंसी आई थी उसमें भी एमए के बेस पर, मतलब पीजी के बेस पर ही एग्ज़ाम कराए गए थे, उसमें भी संशोधन करके B.Ed को अनिवार्य किया जाएगा। तो बुरी बात यह है कि B.Ed करना अब अनिवार्य हो गया है। अगर आपको टीचर बनना है, प्राइमरी से लेकर इंटर तक का अगर आपको टीचर बनना है तो B.Ed करना ही होगा। और डीएलएड का स्कोप एकदम ख़त्म कर दिया गया है। डीएलएड जो है वो सिर्फ वन से लेकर एट तक के लिए ही बनाया गया है और उसमें भी B.Ed वाले शामिल हो चुके हैं। तो पूरी तरीके से डीएलएड का स्कोप ख़त्म हो चुका है। जो नए मतलब जो नए स्टूडेंट्स हैं वो डीएलएड ना करके B.Ed करें, और जिन्होंने बी बी टी सी कर लिया है या डीएलएड कर लिया है, अगर वो इंटर कॉलेज के टीचर बनना चाहते हैं तो और वो रेगुलर B.Ed नहीं करना चाहते तो वो इग्नू से या फिर राजर्षि टंडन ओपन यूनिवर्सिटी जो कि प्रयागराज में है वहाँ से B.Ed कर सकते हैं। अगर आपको इन दोनों कोर्स मतलब B.Ed के कोर्स के बारे में जो कि ओपन यूनिवर्सिटी से कराए जाते हैं, अगर आपको डिटेल में उसके बारे में जानकारी चाहिए तो मैं आपको उसके बारे में जानकारी दे सकती हूँ, क्योंकि मैंने एंट्रेंस दिए थे तो मुझे पता है कि क्वेश्चन पेपर कैसा आया हुआ था, क्या चीज़ें कैसे हैं। तो अगर आपको लगता है कि आपको कुछ उसके बारे में जानकारी चाहिए तो मैं उसके बारे में आपको जानकारी दे सकती हूँ। अगर आपको इस टॉपिक पे जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो आज का ये जो कटिंग है आप अच्छे से देख लीजिए, और जो इसमें एक बार मैं आपको पढ़ के भी सुना देती हूँ कि राजकीय और अशासकीय सहायता प्राप्त विद्यालय में प्रवक्ता भर्ती मतलब पीजीटी में B.Ed को अनिवार्य किया जाएगा। अभी हुआ नहीं है, जो अभी जो 2022 में वैकेंसी आई थी उसमें अनिवार्य नहीं है, जो कि अगली वैकेंसी आएगी उसमें अनिवार्य किया जाएगा। और अगर नियमावली में संशोधन हो गया तो ही अनिवार्य होगा, संशोधन नहीं हो पाया तो अनिवार्य नहीं होगा। और उसके अलावा माध्यमिक विद्यालय की शिक्षक भर्ती में अध्यापक राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई को की अर्हता लागू करने के लिए शासन स्तर पर मंथन तेज हो गया है। इस संबंध में बुधवार को शासन में उच्च स्तरीय बैठक होने जा रही है और एनसीटीई ने 16 दिसंबर 2014 को जारी अधिसूचना में प्रवक्ता भर्ती के लिए एटलीस्ट 50 परसेंट अंकों के साथ B.Ed को अनिवार्य कर दिया था। 2014 में ही अनिवार्य किया गया था। केंद्रीय विद्यालय में पीजीटी भर्ती में B.Ed अर्हता अनिवार्य है, लेकिन एनसीटीई की अधिसूचना जारी होने के तकरीबन आठ साल बाद भी यूपी में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से किया जाने वाला राजकीय विद्यालयों में राजकीय विद्यालयों की प्रवक्ता की भर्ती और उत्तर प्रदेश माध्यमिक माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय में पीजीटी की भर्ती में B.Ed अनिवार्य नहीं था, जो कि पिछली साल जीआईसी की वैकेंसी हुई थी और पीजीटी की वैकेंसी, उसमें B.Ed को अनिवार्य नहीं किया गया था, लेकिन इसके लिए भर्तियों की नियमावली में संशोधन किया जा रहा है। अभी संशोधन हुआ नहीं है, संशोधन किया जा रहा है, ठीक है। तो आने वाली वैकेंसीज में हाई चांस है कि B.Ed को अनिवार्य कर दिया जाए। तो आप जिन्होंने डीएलएड कर लिया है, जो कि पछता रहे हैं डीएलएड करके, अगर वो ओपन यूनिवर्सिटी से B.Ed कर लेंगे तो हो सकता है उनका फ्यूचर थोड़ा सा ब्राइट हो जाए। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। Thank you so much.